वहीं साल के पहले कारोबारी दिन बाजार हरे निशान में बंद हुए। निफ्टी निचले स्तरों से चढ़कर 18,200 के पास बंद हुआ। निफ्टी की इस तेजी की अगुवाई टाटा स्टील और हिंडाल्को ने की। सेंसेक्स और निफ्टी बैंक में भी अच्छी तेजी दिखाई दी। मिड कैप और स्मॉल कैप का भी प्रदर्शन काफी अच्छा रहा। निफ्टी मेटल लगातार तीसरे कारोबारी दिन चढ़कर बंद हुआ और निफ्टी मेटल में 2.3% की तेजी रही और सेक्टोरल गेन के मामले में सबसे आगे रहा। निफ्टी रियल्टी और निफ्टी पीएसयू भी पॉजिटिव नोट पर बंद हुए। दिन भर बाजार में क्या हलचल रही और कल के बाजार के लिए क्या ट्रिगर रह सकते हैं, पूरा एनालिसिस जानने के लिए चलते हैं हमारी सहयोगी पूजा त्रिपाठी के पास।
सबसे पहले बात कर लेते हैं आज बाजार के एक्शन की। तो मार्केट में आज हमने देखा कि निफ्टी करीब नब्बे अंक चढ़कर बंद हुआ 18,200 के पास और बैंक निफ्टी में भी अगर हम देखें तो 216 अंकों की बढ़त वहां पर भी देखने को मिली। सेंसेक्स में 327 अंकों की बढ़त थी और ऐसे में मिड कैप इंडेक्स में भी शानदार प्रदर्शन रहा। वहां पर भी हमने देखा कि अच्छी मजबूती के साथ आज Midcap Stock भी कारोबार करते हुए दिखाए। करीब करीब वहां पर भी एक परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। इंडेक्स स्पेसिफिक एक्शन की अगर बात करें तो आज के टॉप गेनर्स थे टाटा स्टील, हिंडाल्को, ओएनजीसी, टाटा मोटर्स और आईसीआईसीआई बैंक। यहाँ पर शानदार तेजी देखने को मिली और खास करके मेटल शेयरों में आज काफी अच्छी तेजी थी। और कमजोर साइड पर देखेंगे तो एशियन पेंट्स में आज कमजोरी थी, Divi's lab, Titan, Bajaj auto और हीरो मोटोकॉर्प के शेयर में आज हल्की हल्का दबाव के साथ कारोबार हो रहा था। स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भी अगर देखेंगे तो ज़्यादातर जो कारोबार था वो बढ़त के साथ ही हुआ। हर एक शेयर के सामने दो शेयर ऐसे थे जो कि बढ़त के साथ कारोबार कर रहे थे। तो एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी फेवरेबल था बढ़ने वाले शेयरों की तरफ। इसमें अगर इंडेक्स स्पेसिफिक एक्शन हम देखेंगे तो आज का जो टॉप परफॉर्मर था मेटल इंडेक्स, वहां पर हमने देखा करीब ढाई परसेंट की बढ़त देखने को मिली। उसके बाद सरकारी कंपनियों में भी आज अच्छी तेजी थी, करीब डेढ़ परसेंट की बढ़त निफ्टी पीएसई इंडेक्स में देखने को मिली। इसके अलावा सरकारी बैंकों में भी आज अच्छा उछाल था। Consumer durable, pharma, health care space को छोड़ दे तो लगभग सभी इंडेक्स आज हरे निशान में ही कारोबार करते हुए नजर आए हैं। इसके अलावा कुछ सेक्टर स्पेसिफिक एक्शन की अगर बात करें तो जैसे कि हमने आपको बताया मेटल स्टॉक्स आज दिन भर चल रहे थे। इसमें हम टाटा स्टील, हिंडाल्को जैसे स्टॉक्स को देखेंगे तो वहां पर दिन भर शानदार तेजी थी। इसके हिंडाल्को, नाल्को, सेल, वेदांता सभी में आज जमकर खरीदारी देखने को मिली। और वजह ये थी कि आज जेफरीज की रिपोर्ट आई थी जिसमें कि मेटल शेयरों पर आज अपग्रेड देखने को मिले, जिसके चलते आज यहाँ पर तेजी दिखाई दे रही थी। और कुछ स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन अगर देखेंगे तो इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रा सेक्टर में भी आज शानदार उछाल था, मजबूत ऑर्डर इनफ्लो देखने को मिला कंस्ट्रक्शन शेयरों में और उसके चलते हमने देखा कि एनसीसी में करीब 10 परसेंट की तेजी थी। वहीं IRB infra, PNC infra, KNR construction में भी 5 से 8 परसेंट की मजबूती आज देखने को मिली। तो जैसे जैसे करके ऑर्डर विन की खबरें आ रही हैं तमाम कंपनियों के लिए, हम देख रहे हैं कि पूरा का पूरा सेक्टर काफ़ी फोकस में है और यहाँ पर शानदार तेजी देखने को मिल रही है। आ, इसके अलावा कुछ और स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन की बात करें तो येस बैंक में भी आज लगातार तेजी देखने को मिली है। लगातार एक हफ्ते से तेजी है और करीब छह दिनों में देखिए तो करीब 25 परसेंट ये स्टॉक चल चुका और आज भी 5 परसेंट की मजबूती के साथ कारोबार कर रहा था। इसके अलावा देखेंगे तो गिरने वाले शेयरों में आज एमसीएक्स से जुड़ी भी खबर आई थी, जिसके चलते हमने देखा कि 6 परसेंट की गिरावट वहां पर भी देखने को मिली। 63 मून्स के साथ कंपनी ने सॉफ्टवेयर करार कर लिया, जिसमें कि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की रिपोर्ट आई और उनका कहना था कि इसके चलते शॉर्ट टर्म में मार्जिन प्रेशर देखने को मिल सकता है। लॉन्ग टर्म के लिए डील ठीक बताई, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए कुछ नुकसान हो सकता है और इस वजह से टारगेट प्राइस भी घटा दिया, जिसके चलते आज एमसीएक्स इस खबर के चलते दिन भर आज कमजोरी के साथ ही कारोबार कर रहे थे। तो भरपूर एक्शन था आज बाजार में। हमने देखा कि इंडेक्स में भी आ, आ, अच्छी तेजी देखने को मिली और स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन में भी हमने देखा कि आ, आज शानदार उछाल था। मिड कैप इंडेक्स में भी इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे थे, छोटे मझौले ऑटो एंसिलरी कंपनियां चल रही थी और पेपर शेयरों में भी हमने देखा कि आज अच्छी तेजी देखने को मिली। तो हफ्ते साल का पहला कारोबारी सत्र था और हमने देखा कि आज मजबूती के साथ बाजार कारोबार कर रहा था।